नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आप सभी का pmc Hindi चैनल पर और मैं हूँ आपके साथ अंशिका। दर्शकों, pmc Hindi चैनल की हमेशा से ही कोशिश रही है कि आपकी हर समस्या का समाधान हो, लेकिन आध्यात्मिक ढंग से, जिससे कि आप स्वस्थ रहें और आपका जीवन सुगम बन सके। और इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे Heat Stroke, लू और ब्रेन स्ट्रोक, इसके साथ ही पैरालिसिस पर। आपकी हर समस्या का समाधान देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं medicine expert doctor S Ranjan ji. Sir, बहुत बहुत स्वागत है आपका pmc Hindi चैनल पर। तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले आज हम बात करेंगे Heat Stroke और लू पर, और इसके साथ ही आपसे जानना चाहूँगी कि इनका क्या कारण होता है कि क्यों ये सारी परेशानियां होती हैं।
Heat Stroke के बारे में जैसी आम धारणा है, ज़्यादातर लोग इस टॉपिक के बारे में तो जानते ही हैं। मौसम में गर्मी बढ़ी और उस गर्मी से आपने खुद का बचाव नहीं किया, आपके ऊपर हीट का एडवर्स इफेक्ट हुआ और उसकी वजह से आपके सिस्टम में गड़बड़ियाँ चालू हो गई। Heat Stroke के सिम्टम्स बहुत वाइड हैं, बहुत वेरी करते हैं। सिंपल Weakness, थकान, मन नहीं लगना से लेकर आपको Seizure, लो बीपी या हाई बीपी जैसे चीज़ें भी हो सकती हैं। तो बेसिकली मौसम में जब गर्मी बढ़ रही है और उसमें अगर खुद का बचाव नहीं करते हैं, खुद का ध्यान नहीं रखते हैं, जानकारी के अभाव में या केयरलेसनेस, जनरल केयरलेसनेस है, हम नहीं सजग हैं, तो बचाव तो ज़रूरी है। जैसा मौसम हो, जैसा परिवेश हो, वैसा अपना हमारा वेश होना चाहिए, वैसा पहनावा होना चाहिए, वैसा जीवन जीने का तरीका होना चाहिए। सही जानकारी हो तो बहुत आसानी से Heat Stroke से बचा जा सकता है, लेकिन बहुत बार बहुत सारे लोग इसके चपेट में आ जाते हैं, तो आज हम उसके बारे में देखेंगे। Heat Stroke गर्मी से हुआ, हीट से हुआ, और ज़्यादातर हीट जब हम घर से बाहर जाते हैं तो सनलाइट, धूप में या धूप में नहीं भी गए, सिर्फ गर्मी में, उसकी वजह से होता है।
तो इसमें सबसे अधिक महत्व है हाइड्रेशन का। हमारे शरीर में पानी की मात्रा पर्याप्त हो। जब शरीर को गर्मी लगती है तो गर्मी से अपने आप को ये अडेप्ट करने के लिए ये पानी को भाप बनाकर, वाष्प बनाकर अपने शरीर से छोड़ता है और इस प्रोसेस में हमारे स्किन का जो टेम्परेचर है वो डाउन होता है। तो इस पसीना निकल सके इसलिए हमारे कपड़े वैसे होने चाहिए, लाइट होने चाहिए, कॉटन के अधिक से अधिक होने चाहिए। ज़्यादातर कपड़े जो हैं वो हम अपनी ज़रूरत के अनुसार नहीं, हम दूसरों, दूसरे की नज़रों में मेरी क्या इमेज बनती है उसके अनुसार से पहने जाते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारी शरीर की ज़रूरत क्या है, अभी नीड ऑफ the our उसको होना चाहिए, कंफर्ट होना चाहिए। उस प्रायोरिटी से हल्के कपड़े हों, कॉटन कपड़े हों, उनका जो रंग है वो लाइट हो। अगर सनलाइट में जाते हैं तो, अगर सनलाइट में जाना नहीं है, सिर्फ हम भीड़ भाड़ वाली जगहों से गुजर रहे हैं, तो आपका शरीर पर कपड़ों का लोड थोड़ा कम होना चाहिए, जितना ज़रूरी है उतना हो, हल्के कपड़े हों। ऐसा भी अध्यात्म में टीचर बताते हैं कि जिस प्रकार से हम अपने जीवन में हर चीज़ को चुनाव करते हैं, एक चीज़ का चुनाव हम जैसे करते हैं वैसे हम हर एक चीज़ों का चुनाव करते हैं। तो अगर हमारे जीवन में सजगता है तो हम कपड़ों के लिए भी सजग रहेंगे। तो वहाँ से बात शुरू होती है। फिर पानी, आपको फ्रीक्वेंट इंटरवल पे पानी पीते रहना चाहिए। अगर शरीर में पानी रहेगा तो वो भाप बनकर उड़ेगा और टेम्परेचर को वो कम करेगा। तो भाप बन के उड़ सके तो हमारा हमारा उतना स्किन भी एक्सपोज होना चाहिए। स्किन को थोड़ा कम कवर करें, हाफ बाजू या बिना बाजू के कपड़े पहने, पानी को पीते रहें। प्यास लगने से पहले ही पानी को, गर्मी के मौसम में हमें प्यास लगने से पहले ही पानी को पीना चाहिए। और पानी को पीने के साथ-साथ हम अलग-अलग तरह के जूस को ले सकते हैं और थोड़ा हम प्रकृति को हम ऑब्जर्व करें। क्या होता है कि प्रकृति जो मौसम की ज़रूरत है उसके अनुसार वैसे फलों का उत्पादन करती है। तो Watermelon है, मैंगो है, सिंपल नींबू है, तो हम उसका सेवन करें। मौसम के अनुसार हमें अपने भोजन में बदलाव करना चाहिए, वैसे फल हमें लेने चाहिए। तो हम उसका जूस ले सकते हैं या हम डाइट मैंगो ले सकते हैं, फल खा सकते हैं, जो आपको पसंद है उसी हिसाब से हो।
जब दिक्कत आ जाए तब जागने से अच्छा है कि पहले से हम जागे रहें और हमारे शरीर में, हमारे जीवन में दिक्कतें नहीं आए या कम आए।
डॉक्टर साहब, आपसे जानना चाहूँगी कि जैसे कि जो परेशानी होती है, लू लग जाती है लोगों को, अक्सर कहा जाता है कि जब हम दोपहर में बाहर निकलते हैं तो जो गर्म हवाएं चल रही होती हैं उसको लू कहा जाता है। तो ये लू लगने का कारण क्या होता है? क्योंकि बाहर तो सभी लोग निकलते हैं, बहुत सारे लोग निकलते हैं, ज़रूरी नहीं है कि सभी को लू लग रही है, तो इसका क्या कारण होता है जिसको किसी जिससे कि किसी पर्टिकुलर पे इसका असर ज़्यादा होता है?
बहुत अच्छा सवाल आपका है, मुझे बहुत खुशी हुई कि इस तरह का क्वेश्चन, इस तरह का माइंडसेट हमारे पास है। देखिए, कोई भी डिजीज़, कोई भी सिचुएशन में इंटरनल फैक्टर और एक्सटर्नल फैक्टर होते हैं। तो एक्सटर्नल फैक्टर है कि बाहर मौसम में गर्मी है या हम भीड़ भाड़ वाली जगहों से गुजर रहे हैं या सन्नी एरिया में हम जा रहे हैं, धूप लग रही है, ये एक्सटर्नल फैक्टर है। एक्सटर्नल फैक्टर को हम बहुत ज़्यादा कंट्रोल नहीं कर सकते। हाँ, थोड़े बहुत प्रिकॉशन ले सकते हैं कि हम हम भीड़ भाड़ वाली जगहों में कम जाएं, हम अगर जाना ही है धूप में हम कम जाएं, अगर धूप में जाना ही तो हम छाता लेके जा सकते हैं, थोड़ा सा बचाव हम कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादा महत्वपूर्ण इंटरनल फैक्टर है। और pmc चैनल जो है, जहाँ पे हम अध्यात्म की अधिक बात करते हैं, वो इंटरनल फैक्टर पे ही ज़्यादा यहाँ पर हम हमें समझना है और चेंज करना है खुद को। तो यहाँ पे मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा। सन 2005 में मैं एक सन योगी से मिला जिनका नाम है स्वामी उमाशंकर, बंगाल के हैं, उनके आश्रम भी जाना हुआ बाद में। 2005 में अगस्त में एक प्रोग्राम था, उस प्रोग्राम का नाम CMSE continued medico spiritual education था। उस प्रोग्राम में वो वक्ता थे स्वामी उमाशंकर जी, और अगस्त के महीने में दोपहर के दो बजे, अगस्त के महीने में बहुत तेज़ गर्मी होती है, और दोपहर में दो बजे वो सूर्य को देखने का अभ्यास त्राटक 20 से 25 मिनट का उन्होंने किया।
जी बिल्कुल।
तो यहाँ पर बात है उस वो कैसे कर रहे हैं, उसके लिए हम सभी लोग बाहर खड़े थे, तो हमारे लिए वहाँ पर खड़े होना मुश्किल था, और वहाँ पर एक योगी है जो उस पर त्राटक कर रहा है, मेडिटेशन कर रहा है सूर्य पर।
जी।
तो ऐसा भी पॉसिबल है कि अगर हम अपने आप को वह साधना के द्वारा वैसा ट्रेन करते हैं।
जी।
स्वामी Uma Sankar जी से मैंने बात सीखी है कि हमारे जीवन में सूर्य के प्रति मित्र भाव होना चाहिए। जब वो सूर्य ध्यान करते हैं, सूर्य त्राटक करते हैं, सन मेडिटेशन, तो उसमें पहली बात होती है कि सूर्य के प्रति मित्रता भाव होना चाहिए। सूर्य मेरा मित्र है।
अब मित्र जो है वो दूसरे मित्र का ख्याल रखता है। तो अगर मैं सूर्य को मित्रतापूर्ण दृष्टि से देखता हूँ, सूर्य की प्राण ऊर्जा को मैं लेने के लिए तैयार हूँ, सूर्य की प्राण ऊर्जा मेरे भीतर आती है, तो सूर्य की किरणें, सूर्य की गर्मी फिर आपका नुकसान नहीं कर सकती हैं। तो ये एक साधना की बात है। साधना में अगर हम आए, मेडिटेशन में आए, तो हम इस बात को अनुभव से जान सकते हैं। तो एक्सटर्नल फैक्टर ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, हाँ महत्वपूर्ण है, थोड़ा सा हमें ध्यान रखना चाहिए, लेकिन यह भी समझना चाहिए जो हमारा जो बेसिक नेचर है। देखिए, ध्यान से हम जानते हैं इस बात को कि हम शरीर नहीं हैं, हम शरीर से अधिक ऊर्जा हैं और ऊर्जा से अधिक हम चेतना हैं, हम दिव्य चेतना हैं, शाश्वत चेतना है, आत्मा है। तो अगर हम अपने ऊर्जा स्वरूप को या चेतना स्वरूप को अगर ध्यान में रखते हैं तो हम शरीर के भाव में कम जीते हैं। शरीर के तल पर, भौतिक तल पर जो दिक्कतें हैं, रुकावटें हैं, वो हमें उतनी प्रभावित नहीं करती जितना हम, अगर हम सिर्फ शरीर भाव में जी रहे हों तो करती हैं। कहने का मतलब, जब कभी सिचुएशन थोड़ा एडवर्स हो, जब कभी गर्मी हो, तो तुरंत घबराए नहीं कि अरे गर्मी है, पता मेरी तबीयत ख़राब हो सकती है, ऐसे ऐसे निगेटिव थिंकिंग अपने भीतर मत आने दें। अपने ऊर्जा भाव, चेतना भाव में रहें कि ठीक है, मैं इसमें भी मस्त रह सकता हूँ, मैंने पानी पिया है, मुझे कुछ नहीं होने वाला, मैं सुरक्षित हूँ। अगर हम इसी जो भावना है, जो सकारात्मक आध्यात्मिक भावना है, अगर हम उसी को प्रेजेंट टेंस में दोहराते हैं तो वो अफर्मेशन हो जाता है, मैं सुरक्षित हूँ। अगर कभी एडवर्स सिचुएशन से आप गुजर रहे हो, मजबूरी है, गर्मी में निकलना पड़ रहा है, पड़ा है, तो उस समय हम ये अफर्मेशन दोहराते रहें, सूर्य मेरा मित्र है, मैं सुरक्षित हूँ। All is well, everything is perfect, I am safe. Hindi भाषा में, इंग्लिश भाषा में, आप अपने रीजनल लैंग्वेज में, पंजाबी में, गुजराती में, मराठी में, जो भी आपका मदर टंग है उसमें आप उसको ट्रांसलेट करके अपने हिसाब से प्रेजेंट टेंस का ध्यान रखना है, वर्तमान काल में हो, और वो उसे छोटा रखें। जितना छोटा रखेंगे हमारे सबकॉन्शियस माइंड में वो उतना ईजिली उतरता है। मैं सुरक्षित हूँ, मैं सेफ हूँ, ऑल इज़ वेल। तो इस तरह से हम अपने आप को, ये इंटरनल फैक्टर्स हैं, हमें इंटरनल फैक्टर पे काम करना है और एक्सटर्नल पे भी काम करना है, दोनों से पर काम करेंगे तो बहुत आसानी से हम अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं।
जी। जी जी डॉक्टर साहब, इसके साथ ही आपसे जानना चाहूँगी, जैसे कि अभी आपने बताया कि कपड़ों का हमें विशेष तौर से ध्यान रखना चाहिए। जैसे अ, सर्दियों में हम सर्दियों के अकॉर्डिंग कपड़े पहनते हैं कि जिससे हमें सर्दी ना लगे, हवा अंदर तक ना जाए, जो अ, शीतलहर जो चलती है। तो हमें गर्मियों में किस तरह के कपड़े, जैसे आपने बताया कॉटन का विशेष तौर से ध्यान रखें, कॉटन ही पहनना चाहिए। लेकिन अ, रंगों का क्या महत्व होता है? क्योंकि किस तरह से बोला जाता है कि अ, अ, गर्मियों में आपको काला रंग नहीं पहनना चाहिए, उसमें गर्मी ज़्यादा लगती है, इससे स्किन को भी प्रॉब्लम होती है। तो इसका ज़रा थोड़ा सा दर्शकों को डिटेल में बताइए।
यहाँ पे थोड़ा सा फिजिक्स की बातें आ जाती हैं।
जी।
कि कोई चीज़ हमें जो दिखती है, जिस रंग की दिखती है, वो उस रंग की दिखती है कि उस रंग की किरणें, उस वेवलेंथ की किरणें उस ऑब्जेक्ट में अब्जॉर्ब हो जाती हैं और बाकी रिफ्लेक्ट हो जाती हैं। तो अब जैसे काला रंग को लें और सफ़ेद रंग को लें, दोनों में कॉन्ट्रास्ट समझने के लिए, तो काला रंग जो है वो हमारे विबग्योर वेवलेंथ के सभी स्पेक्ट्रम को एब्जॉर्ब कर लेगा, तो वो अधिक सन लाइट रेज को एब्जॉर्ब करेगा, तो उसके अंदर जल्दी हीट पैदा होगी। जो सफ़ेद रंग है वो हर एक रंग की किरणों को रिफ्लेक्ट कर देगा, तो वो सबसे कम गर्म होगा। इसलिए सफ़ेद रंग, वाइट कलर या लाइट कलर ज़्यादा अच्छे हैं, क्योंकि उस पर अगर धूप पड़ेगी तो वो जल्दी गर्म नहीं होगा। तो रंग में हमें लाइट कलर्स के, के कपड़ों का चुनाव करना चाहिए।
जी डॉक्टर साहब, इसके साथ ही आपने जो खान पान का बताया था, तो मैं आपसे जानना चाहूँगी, जैसे कि मैंने पिछले एपिसोड में भी आपसे पूछा था कि जब हम खान पान की बात करते हैं गर्मियों में, तो जब हम बाहर निकलते हैं, हम बाहर का खाना खा लेते हैं जो कि काफ़ी नुकसान करता है हमको, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो जाती है, डिहाइड्रेशन हो जाता है और फूड पॉइजनिंग भी हो जाती है। तो बाहर जब निकलें तो किन चीज़ों का ध्यान रखें कि क्या खाएं क्या ना खाएं, जो कि हमारे शरीर को शरीर को सपोर्ट करें, ना कि उसके अगेंस्ट जाए।
गर्मी के मौसम में हमें खाने से ज़्यादा पीने का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि हमारे भीतर हाइड्रेशन चाहिए, जल तत्व चाहिए।
जी।
तो हम फ्रीक्वेंट इंटरवल पे पानी, जूस, लस्सी या छाछ या कोई भी लिक्विड पी सकते हैं, सत्तू पी सकते हैं। ये सभी लिक्विड जो हैं वो हमें बचाएंगे। तो खाना खाया कि नहीं खाया, उससे ज़्यादा ये बात की फ़िक्र करें कि क्या आपने पानी या जूस या कोई लिक्विड पिया है, वो अधिक महत्वपूर्ण है। और जब भोजन की बात कर रहे हैं तो घर का भोजन ज़्यादा हाइजीनिक होता है, ज़्यादा प्योर होता है। जो हम भोजन करते हैं तो वहाँ पे हमें सिर्फ वो मैक्रो फूड नहीं देखना चाहिए कि हाँ इससे मुझे कुछ चबाने को मिल रहा है, मेरा स्टमक में, में कुछ स्टमक में कुछ फीलिंग हो रही है, मेरा मुझे पेट भरने की संतुष्टि आ रही है। हमें उसके वाइब्रेशन पर और एनर्जी पर विशेष फोकस होना चाहिए। जब हम कॉमर्शियल फूड जॉइंट्स पर फूड लेते हैं, बाहर का फूड लेते हैं, तो वहाँ पे कॉमर्स की भावना ज़्यादा होती है, डिज़ायर है, ग्रीड है, मनी एनर्जी, तो वो उस तरह की वाइब्रेशन को हम अपने भीतर लेते हैं। जरूरत पड़ने पर वो भोजन करना पड़ता है, बिल्कुल हम उसको नहीं अवॉइड कर सकते, लेकिन हम उसको कम कर सकते हैं कि अगर आपको ज़्यादा भूख नहीं है तो आप कभी-कभी अवॉइड कर सकते हैं। आप घर से कुछ कैरी कर सकते हैं, आप कुछ खाने पीने की चीज़ें, पीने की चीज़ें कैरी करने पर ज़्यादा फोकस रखें।
और अगर कहीं मजबूरी में अगर कभी खाना पड़ा तो आप उन भोजन को ब्लेस करके लिया करें। वैसे घर के भोजन को भी ब्लेस करके ही लेना चाहिए। ब्लेस करने का सिद्धांत जो है ये जापान के साइंटिस्ट मसारू इमोटो के रिसर्च वर्क से आता है, जब उन्होंने Water मॉलिक्यूल्स में, डिफरेंट Water मॉलिक्यूल्स में अलग अलग इमोशन जब ट्रांसमिट किए तो उनके मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर में चेंजेस हो गए जो माइक्रोस्कोप पे दिखे। तो ये एक बहुत अच्छी डॉक्यूमेंट्री फिल्म है, water secret messages in water, जिसका मैसेज हमें ये है कि हर पीने की चीज़, पानी, हर खाने की चीज़, उसमें कुछ वाइब्रेशन आ रहा है। उन, उस, उस चीज़ को जिस पर्सन ने कैरी किया है उस व्यक्ति की एनर्जी उसमें आ रही है। तो इन बातों को समझते हुए हम भोजन को लेने से पहले, पीने की चीज़ों को लेने से पहले हम एक मिनट दो मिनट के लिए उसे हम ब्लेस करें, हम उसको thank you बोलें। सबसे पहले तो हमारी प्यास को या भूख को मिटाया जा रहा है तो हम उसको thank you बोलें। जब भी हम पानी पी रहे हों तो हम पहले पानी को thank you बोलें, thank you water, तुम मेरी प्यास बुझाने जा रहे हो। Thank you करने के साथ साथ हम उसके अंदर डिवाइन की फीलिंग लाएं, मतलब एवरीथिंग is divine, कन कन में भगवान है, ब्रह्म है, यह तो अध्यात्म की धारणा है। हाँ, उसका अनुभव कितना हुआ है साधना के पर निर्भर करता है। मान तो सकते ही हैं कि हर चीज़ में ब्रह्म है, तो जो चीज़ आप पीने जा रहे हैं या खाने जा रहे हैं उसमें भी ब्रह्म है। तो अगर आप उसको ब्रह्म को, उसके ब्रह्म को रिकॉग्नाइज करते हैं तब उसकी जो दिव्यता है वो अधिक प्रकट हो जाती है। इसको मैं समझाने के लिए मैं आपको ले चलूँगा मूर्ति स्थापना। जब कोई भी कोई नया मंदिर बन रहा हो, वहाँ पे जब मूर्ति आई, उस मूर्ति को किसी कुम्हार ने, मिट्टी से मूर्ति बनाने वाले व्यक्ति ने जब उसे बनाया, तो वो अभी वो मिट्टी है, मिट्टी से वो मूर्ति बनी, लेकिन मूर्ति की जब स्थापना मंदिर में जब होती है, जब उसमें प्राण प्रतिष्ठा हो जाती है, फिर अब वो मूर्ति में दिव्यता आ गई, है ना। वैसे पीएसएम जो है वो मूर्ति पूजा से अधिक ध्यान पर फोकस करता है, लेकिन हम समझने के लिए बात समझें कि चीज़ सेम है, लेकिन आप उसको किस भावना से देख रहे हैं उससे उसके क्वालिटी में फ़र्क पड़ जाता है। मिट्टी की मूर्ति बनाने वाला जब मूर्ति को बना रहा है तो बहुत जगह पे पैरों का भी उपयोग करना पड़ता है तब, लेकिन अभी वो मिट्टी है और मिट्टी से मूर्ति बन रही है। जब वो मूर्ति बन गई और जब उसमें जब प्राण प्रतिष्ठा हो गई, जब उसके साथ हम उसको भगवान का प्रतीक के रूप में देखने लग गए, फिर तो वो पूजनीय हो गया, है ना। तो भावना से फर्क पड़ जाता है भोजन को भी। जब हम उसके अंदर, इसमें भी ब्रह्म है, कन-कन में भगवान है, जब हम इस भावना के साथ भोजन को हम एक मिनट के लिए आंख बंद करें और जब भी कोई चीज़ पीने जा रहे हैं, खाने जा रहे हैं, उसके अंदर इस भाव को हम उसमें दोहराएं। जो चीज़ जो मैं अभी खाने जा रहा हूँ, पीने जा रहा हूँ, जो आपके हाथ में है, इसमें इसके कन-कन में ब्रह्म है।
ये दिव-, दिव्य है, डिवाइन है। इस भावना के साथ जब हम पिएंगे, जब खाएंगे, तो वो आपको नुकसान नहीं कर सकता, फिर वो आपको हेल्प ही करेगा, आपको नोश-, पोषण ही देगा, आपको नरिश करेगा।
डॉक्टर साहब, आपने बहुत अच्छी बात बताई कि जब भी हम कोई चीज़ ग्रहण कर रहे हैं तो उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए, क्योंकि वो कहीं ना कहीं हमारी बॉडी की नीड्स को फुलफ़िल कर रहे हैं, हमें एनर्जी दे रहे हैं टुवर्ड्स, जिससे कि हम सारा अपना खुद का काम कर सकें और अपनी एनर्जी भी बढ़ा सकें। डॉक्टर साहब, यहाँ पर मेरा एक सवाल है कि जैसे कि अभी आपने बताया बेवरेजेस के बारे में कि हम घर का, अ, पानी लें, घर का सारी चीज़ें पिएँ और इसके साथ ही जो जूस है वो हम उसका सेवन करें, लेकिन, अ, डॉक्टर साहब इसके साथ ही मार्केट में काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें उपलब्ध हैं, जैसे कि, अ, मतलब पैकेट्स जो ड्रिंक होती हैं, पैक्ड जूस होते हैं, तो उनका क्या असर पड़ता है? क्योंकि उनमें मेरे हिसाब से और उनकी पैकेजिंग पर भी लेबल, लेबलिंग होती है कि उसमें शुगर है, उसके अलावा एडेड फ्लेवर्स हैं, तो उसका हमारे शरीर पर क्या असर पड़ता है? क्योंकि उसमें कुछ हेल्दी तत्व तो नहीं है।
हाँ, बहुत अच्छा पॉइंट आपने उठाया है।
जी।
देखिए, ये जो सॉफ्ट ड्रिंक है, cold drink है, इसमें शुगर तो एक है ही, उसमें बहुत कंसंट्रेटेड शुगर है और इस कारण से ह-, अगर हम थोड़ा सा भी cold drink पीते हैं तो हमारे भीतर सु-, बहुत कम मात्रा में भी बहुत ज़्यादा शुगर पहुंच जाता है। तो यहाँ पे शुगर से अधिक ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है पीएच। देखिए, पीएच हमारे ब्लड का बहुत स्पेसिफिक होता है 7.4। अगर 0.2 पीएच भी ब्लड का पीएच ऊपर नीचे हो जाए ना, तो आप आईसीयू पहुंच जाएंगे। हमारा पीएच बहुत स्ट्रिक्टली मॉनिटर किया जाता है नेचर के द्वारा, हमारे बॉडी के इंटरनल होम्योस्टैटिक मैकेनिज्म के द्वारा, और उसे जो आइडियल होना चाहिए ब्लड का पीएच 7.4 वो, वो मेंटेन किया जाता है।
जी।
ब्लड का पीएच 7.4 मेंटेन करने के साथ साथ जो स्टमक का पीएच है, स्टमक में हाइड्रोक्लोरिक एसिड निकलती है जब भोजन, भोजन को डाइजेस्ट करना होता है। तो अगर प्रोटीन गया है तो प्रोटीन को एक्टिव, प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाले, डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम को एक्टिव करने के लिए वहाँ पर acidic पीएच की रिक्वायरमेंट होती है। तो लेकिन ये पीएच जो है बहुत स्पेसिफिक है। अगर ये पीएच फ्लक्चुएट करता है तो हमारे शरीर में डिजीज आती है। तो ये बात अब सामने आ रही है कि हमारा पीएच हर डिजीज में acidic हो जाता है, जितना हमारा नॉर्मल रेंज है उससे। और जो हम cold drink पीते हैं, cold drink जो है वो हाईली acidic होता है। जो नॉनवेज फूड मना किया जाता है हमारे इस प्लेटफॉर्म पर, उसका भी एक ब-, एक कारण है कि वो हाईली acidic होता है। तो अगर हमने उसे अपने लिया, हमें पीने में अच्छा लगता है, बहुत लोग cold drink को एंजॉय करते हैं कि अरे ठीक है मौसम है, अच्छा लगता है, लेकिन ये आपके स्टमक के पीएच को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर देता है। और पीएच डिस्टर्ब हुआ तो फिर आप बीमार होने के लिए ज़्यादा तैयार हो जाते हैं, आप जल्दी बीमार पड़ते हैं।
देखिए क्या होता है, अगर हमारा जो बेसिक, हमारी जो एनर्जी की कॉन्स्टिट्यूंसी है, अगर वो अच्छी हो तो तुरंत प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन आप रोज़ अगर अपने पीएच को आप डिस्टर्ब कर रहे हैं, या चलो रोज़ नहीं कर रहे हैं, आप हफ्ते में दो दिन कर रहे हैं, तीन दिन कर रहे हैं, तो धीरे धीरे ना आपकी जो डिफेंस मैकेनिज्म है वो कमज़ोर होते जा रही है। इससे आपकी इम्यूनिटी पर भी प्रभाव पड़ेगा। तो जो बात आपने अभी पूछी थी कि अलग अलग लोगों को होता है, अभी मौसम में गर्मी बढ़ी, अभी सभी पर्सन को तो, तो लू नहीं लगता, तो कुछ लोगों को लग जाता है। उनका जो रेजिलियंस पावर है, जिसको हम एक तरह से इम्यूनिटी भी कर सकते हैं, लेकिन इम्यूनिटी ज़्यादातर इन्फेक्शन के लिए आता है, तो वो रेजिलियंस, उनकी जो कैपेसिटी है, नेचुरल कैपेसिटी, वो डगमगाई हुई है। अनजाने में उन्होंने अपने आप को कमज़ोर बना लिया है और इसमें भोजन का बहुत बड़ा रोल है। तो cold drink जो है वो हमारे पीएच को डिस्टर्ब करते हैं, acidic बना देते हैं बॉडी को, इसलिए हमें cold drink को अवॉइड करना चाहिए। cold drink ना लेते हुए आप घर पे आम का पन्ना बनाएं, जूस बनाएं, कुछ जो भी आपको अलग अलग ट्राई करें, उसमें भी बहुत वैरायटी है। जब अगर हम फ्रूट जूस में भी जाएंगे, मैंगो शेक में जाएंगे, स्मूथी में जाएंगे, बहुत सारी वैरायटी पॉसिबल है। आप जो घर पर फ्रेश बना कर लें, लेकिन थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आपको स्वस्थ जीवन जीना है थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, या अगर आपको वैसा, आपका वैसा सर्कल है तो आपको जानकारी हो सकती है कि कहाँ पे ऐसा अवेलेबल है बाहर। तो अगर आप natural fruit, fresh fruit juice, fruit juice से रिलेटेड दूसरे प्रोडक्ट्स अगर आप लेते हैं लेकिन वो फ्रेश हो, तो वो पीएच के लिए हमारे लिए सूटेबल होता है, नहीं तो हमारा acidic पीएच जो बनता है ये हमें बीमारी की ओर ले जाता है। तो हमें फ्रेश फ्रूट जूस लेना चाहिए।
डॉक्टर साहब, अभी हम बात कर रहे हैं लू के बारे में और Heat Stroke के बारे में, तो इसके साथ ही कई बार सुना जाता है पैरालिसिस की समस्या लोगों को गर्मियों में होने लगती है। अब एक मैं आपको इंसिडेंस बताऊं कि एक व्यक्ति थे, वो बाहर गर्मी में थे, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी। जब वो गर्मी से अंदर घर में आए, उन्होंने तुरंत अपने फेस पर पानी डाला और उसके बाद से उनको थोड़ी प्रॉब्लम हुई। वो उन्होंने डॉक्टर से कंसल्ट किया तो उनको पैरालिसिस के सिम्टम्स थे। तो ये कहाँ तक, किस रीज़न की वजह से होता है, ज़रा इस पर प्रकाश डालिए।
ये ये टॉपिक काफ़ी वाइड है लेकिन फिर भी हम थोड़ा समझने की कोशिश करें।
जी।
यहाँ पे Heat Stroke में जो प्रिकॉशन लेने की बात है, उसमें एक प्रिकॉशन यह भी है कि हम अपने टेम्परेचर को तुरंत चेंज ना करें। अगर आप घर, अपने घर में एसी में हैं तो बाहर जाने से पहले आप पाँच मिनट के लिए पहले एसी बंद कर दें, नॉर्मल फ़ैन में रहते हुए फिर आप बाहर जाएं। बाहर से जब आते हैं तो तुरंत एसी चालू ना करें, पहले आप पाँच मिनट के लिए नॉर्मल फ़ैन में आप पहले अपने आप को थोड़ा ठंडा होने दें।
हमारी बॉडी में खासकर हमारा हार्ट, चेस्ट रीजन और हमारा ब्रेन रीजन, इसमें अगर टेम्परेचर का तुरंत शिफ्ट हो तो ये दोनों के लिए, हार्ट के लिए और ब्रेन के लिए ये अच्छा नहीं है। थोड़ा सा, थोड़ा बीच में थोड़ा सुस्ताना चाहिए, थोड़ा पॉज लेना चाहिए, टाइम लेना चाहिए, तुरंत अपने आप को शिफ्ट नहीं करना चाहिए। बाहर से भी आए तो तुरंत आपको प्यास लगी हुई भी है तो भी आप गटागट ठंडा पानी ना पी लें, पहले एक सिप दो सिप पहले पानी का लें। और उसमें भी पानी जो पीना है, बहुत लोग गर्मी है ना, तेज़ गर्मी है तो फ्रिज का ठंडा ठंडा पानी पीते हैं, पीने में अच्छा लगता है लेकिन हमारे शरीर के लिए वो, वो अच्छा नहीं है। सबसे आइडियल तो है घड़े का पानी। घड़े में जितना पानी ठंडा होता है वो मौसम के, के अनुसार से आपके शरीर के लिए परफेक्ट है। साथ ही साथ घड़े का पानी पीने से जो घड़े की जो क्वालिटी होती है, जो उसमें जो मिट्टी से बना है, हमारे शरीर में मिनरल की डिफिशियंसी नहीं होगी अगर हम घड़े का पानी पीते हैं तो। नहीं तो बहुत सारे लोगों को सप्लीमेंट लेना पड़ता है, लेते हैं।
जी।
अगर घड़े का पानी पीते हैं तो सप्लीमेंट की ज़रूरत कम पड़ेगी। तो घड़े का पानी आइडियल है, लेकिन अब घड़ा नहीं है कहीं पर अवेलेबल तो आप मिक्स करके पानी ले सकते हैं, या फिर अगर आपका अपने आप पे कंट्रोल है तो आप नॉर्मल पानी ही पिए, वही बेस्ट है। जो नॉर्मल टेम्परेचर का पानी है, जो ना ठंडा है ना गर्म है, वो हमारे शरीर के लिए सबसे आइडियल है। ठंडा पानी हमें नहीं पीना चाहिए, अवॉइड करें। और जब भी पानी पिए, पानी को सिप करते करते पीना चाहिए। मतलब ऐसा भी कहा जाता है कि पानी को खाना चाहिए और खाने को पीना चाहिए। खाने को पीने का मतलब है कि चबा चबा के आप भोजन को लें, और पानी को खाने से मतलब है कि उसे आप सिप लेते हुए धीरे धीरे पिया करें, कभी भी एक सांस में पानी नहीं पिए। तो तुरंत टेम्परेचर का चेंज हो, तुरंत ठंडा पानी पी लें, तुरंत अपने ऊपर ठंडा पानी डाल लें। बाहर से आए हैं तो पहले एक घंटे आधे घंटे थोड़ा रुकें, स्नान करें, फिर उसके बाद तो आते ही तुरंत स्नान ना करें। वो भी अब समर है, बहुत लोग दो बार स्नान करना पसंद करते हैं और ये अच्छा भी है, समर में दो बार स्नान करें, दैट्स गुड फॉर हेल्थ. लेकिन बाहर से आने के बाद तुरंत आप स्नान करने लिए जाएं, पहले आप दो मिनट, कम से कम पाँच मिनट के लिए आप रेस्ट लेकर, सडन टेम्परेचर चेंज हमारे शरीर के लिए हार्मफुल हो, हो सकता है और कोई भी दिक्कत हो सकती है। तो यहाँ पर ब्रेन स्ट्रोक एक बिल्कुल डिफरेंट टॉपिक है, लेकिन चूंकि स्ट्रोक वर्ड कॉमन है तो हम थोड़ा उसके बारे में भी जानकारी ले लेंगे। Heat Stroke से बहुत आसानी से अपने आप को बचाया जा सकता है। जानकारी अगर हमारे पास हो तो दिक्कत नहीं आती है।
जी।
पीने की चीज़ों के साथ साथ थोड़ा मैं एनर्जी मेडिसिन के बारे में भी बताना चाहूँगा कि अपनी नाड़ियों पर काम करते हुए हम अपने आप को कैसे बेहतर रख सकते हैं।
तो यहाँ पर एनर्जी मेडिसिन में, ऊर्जा चिकित्सा में हम प्राण ऊर्जा की बात करते हैं और हमारे भीतर दो तरह के प्राण हैं, सूर्य प्राण और पृथ्वी प्राण, यांग एंड इन। तो जो यांग की नाड़ी है, सूर्य प्राण की जो नाड़ी है, जो हमारे हाथों में आती है, Li Meridian, हमें जब हम अपने आप को ठंडा कर रहे हैं, करना चाहते हैं, गर्मी लग रही है और अपने आप को आपको रिलैक्स करना है, कूल करना है, तो Li Meridian को कूल करने की सबसे पहली ज़रूरत है। तो हमारी कलाई पर अगर हम अपने हाथ को 90 डिग्री पर रखें तो थंब के बाद जो इंडेक्स फिंगर है, यहाँ पर large intestine Li meridian, Yangming meridian आती है। तो यहाँ पे कुल कुहनी के पास 11 नंबर का पॉइंट है, 11 नंबर है, फिर 10 है और फिर ये गुजरता हुआ अंगूठे के जहाँ जब हम अंगूठे को पीछे करते हैं तो यहाँ पे गड्ढा जैसा बनता है। ये Li5 है, यहाँ पे Li4 है। ये Li Meridian के कुछ मुख्य पॉइंट हैं। तो इन सभी एक्यूप्रेशर पॉइंट को, एनर्जी पॉइंट्स को हम ठंडा कर सकते हैं। तो आप बर्फ़ का टुकड़ा लें और उससे इस मेरिडियन पर आप अपने आप को कर सकते हैं। तो कभी भी हीट का इफेक्ट शरीर से जल्दी निकालना हो तो एक छोटा बर्फ़ का टुकड़ा लें और इस मेरिडियन पर आप रिवर्स डायरेक्शन में, रिवर्स डायरेक्शन मतलब 11 से 10 से 4 और 5 की तरफ, उस डायरेक्शन में आप बर्फ़ को ले जाएंगे तो ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। देखिए रिवर्स डायरेक्शन भी इसलिए कि जो यांग एनर्जी है, सूर्य प्राण ऊर्जा जो है वो 4 टू 11 बह रही है, तो हमें इसे Sedate करना है। Sedate और टोन करना ये समझना इंपॉर्टेंट है। रोड पे हम चलते हैं तो वन वे है, वन वे में अगर आप गाड़ी ले जाएंगे तो आपको फाइन देना पड़ेगा। तो यहाँ पर भी मेरिडियन में डायरेक्शन है एनर्जी का, चूँकि हमें एनर्जी को यहाँ पर हीट की एनर्जी है, हमें इस एनर्जी को कम करना है। इसे 11 एल्बो से हमें रिस्ट की तरफ, फिंगर की तरफ आना चाहिए। तो हम बर्फ़ को कर सकते हैं। अगर कुछ लोगों को बर्फ़ के लिए सेंसिटिव हो तो बर्फ़ को आप किसी रुमाल में या किसी कॉटन कपड़े में रखकर उससे फिर आप उसके ऊपर से कर सकते हैं। बर्फ़ अवेलेबल नहीं हो तो आप ठंडा पानी सिर्फ इसके ऊपर डाल सकते हैं। जब भी हम बाहर से आएँ और हाथ पैर अगर धोते हैं या स्नान करना चाहते हैं तो पहले हमें अपने हाथ को ठंडा करना चाहिए, हाथ पर हमें ठंडा पानी डालना चाहिए। हमें अपने सिर पर, चेस्ट पर हमें पानी बाद में डालना चाहिए, पहले हाथ पर पानी डालना चाहिए। इन सभी बातों का ध्यान रखते हैं तो फिर हमें हीट परेशान नहीं करता है। Heat Stroke से, लू से हम बहुत आसानी से अपने आप को बचा सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, मेरे पूछने से पहले ही आपने उपचार बता दिया इन सारी चीज़ों का, लेकिन अभी हम बात करेंगे जैसे कि अभी जो आपने उपचार बताया वो आपने ये जो एक्यूप्रेशर पॉइंट्स होते हैं उसके द्वारा आपने बताया, लेकिन डॉक्टर साहब इसके साथ ही हम आपसे जानना चाहेंगे कि इसका उपचार हम आध्यात्मिक तरह से यानी कि मेडिटेशन के द्वारा किस तरह से कर सकते हैं, क्योंकि लू की भी प्रॉब्लम है, पैरालिसिस की भी प्रॉब्लम है, क्योंकि पैरालिसिस में जैसे आप तो जानते ही हैं, आप डॉक्टर हैं ऑब्वियसली, तो जब हमारी बॉडी हमारा साथ नहीं देती है तो वहाँ पर मेडिटेशन किस हद तक काम कर सकता है, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है ध्यान की, जिससे कि हमारी जो एनर्जी है वो राइट वे में जाए।
Heat Stroke, हीट की वजह से परेशानी आ रही है, हीट ज़्यादा बढ़ गई है, तो ऊर्जा को समझना है।
जी।
ऊर्जा, सूर्य ऊपर सूरज है, नीचे पृथ्वी है, तो हीट को, स्ट्रोक को सन स्ट्रोक ही बोलते हैं। सूर्य की ऊर्जा से परेशानी हो रही है तो हमें सूर्य की ऊर्जा से बचना है, सूर्य की धूप से बचना है और पृथ्वी ऊर्जा के संपर्क में आना है। तो यहाँ पर मेडिटेशन में के माध्यम से अपने आप को मजबूत बनाने के लिए, अपने आप को स्ट्रेंथन करने के लिए हमें पृथ्वी से अपनी कनेक्टिविटी को बढ़ाना है। कहने का मतलब, जब भी पॉसिबल हो आप पैर से सॉक्स उतार कर अपने पैर को डायरेक्ट ज़मीन पर रखा करें। अगर आप बैठ सकते हैं नीचे तो बैठ जाएं, अगर नीचे नीचे कुछ बिछाना है ठीक है, अगर अगर आपका घर है, सफाई साफ सफाई है, आप डायरेक्ट भी बैठ सकते हैं। कभी-कभी प्रकृति में जाएं, मिट्टी से, घास से, उससे अपना कनेक्शन बढ़ाएं। पेड़ पौधों से, घर में पेड़ पौधे रखना चाहिए, उनको पानी दिया करें, अपनी मिट्टी से, पौधों से अपनी कनेक्टिविटी को बढ़ा कर रखें। मेडिटेशन के दौरान हम अपने आप को पृथ्वी की ऊर्जा से जोड़ सकते हैं। सिंपल, आप आंख बंद करके अपने आप को उस मोमेंट को याद करें जब कभी आप बारिश में या मिट्टी मिट्टी के साथ आप खेले हैं या टाइम स्पेंड किया है, कभी किसी Natural वाटरफॉल में आप गए हैं, तो आप आंख बंद करके अपने आप को रिलैक्स करते हुए, यानी कि अल्फ़ा स्टेट में ले जाते हुए, मुख्य ध्यान की जो अवस्था है वो डेल्टा अवस्था है। जब हम अपने आप को रिलैक्स करते हैं तो हमारा ब्रेन अल्फ़ा में जाता है। अपने आप को रिलैक्स करते हुए, अल्फ़ा में ले जाते हुए, जब हम अपने नेचर, प्रकृति में बिताए गए क्षणों को याद करते हैं तो हम प्रकृति की एनर्जी से, मदर की एनर्जी, मदर अर्थ की एनर्जी से जुड़ जाते हैं। विजुअलाइजेशन का मेथड भी प्रयोग किया जाता है कि हमारे जो मूलाधार चक्र है, उस मूलाधार चक्र से रूट्स निकल रहे हैं और वो पृथ्वी की तरफ, पृथ्वी के केंद्र की तरफ जा रहे हैं। तो अगर हम, हमारी जड़ें ऊर्जा के स्तर पर, हमारी जड़ें कोई फिजिकल रूट्स नहीं निकलते हैं, लेकिन हम एनर्जी बीइंग्स हैं, तो हमारी विजुअलाइजेशन का ये प्रभाव होता है कि हम पृथ्वी की ऊर्जा से जुड़ जाते हैं। और जितना हम पृथ्वी की ऊर्जा से जुड़े हुए रहेंगे, बीच-बीच में इंटरमीडिएटली हम विजुलाइज कर सकते हैं। सिंपल हम ज़मीन पर बैठ सकते हैं, ज़मीन पर बैठकर हम टाइम स्पेंड करते हैं। जो भोजन करना है पॉसिबल है तो ज़मीन पर बैठकर भोजन किया करें।
तो अपने आप हम जुड़ जाते हैं। अगर विजुलाइज हम नहीं भी करते हैं, अगर हम ज़मीन पर बैठते हैं, पृथ्वी के साथ, मिट्टी के साथ जुड़ते हैं, तो हमारी ऊर्जा जुड़ जाती है पृथ्वी से। तो पृथ्वी की ऊर्जा से जब हम जुड़े रहेंगे तो हम इंटरनली मजबूत रहेंगे। जब कभी सूरज की रोशनी आएगी, धूप आएगी, गर्मी आएगी, तो हम ऑटोमेटिकली सुरक्षित रहेंगे। तो पहले से हम करते रहें, और अगर हो भी जाता है, अगर कभी Heat Stroke हो भी जाए, Heat Stroke कभी हो जाए, अगर आपको बेचैनी होने लगे, आपको लग रहा है कि शायद गर्मी की वजह से हो रहा है, तो आप आम, आम पन्ना, उबला हुआ आम से बना हुआ पीने का चीज़ आप पिए भी और उसे लगाया भी जाता है शरीर पर। शरीर पर लगाकर फिर स्नान किया जाता है। तो उस वो बचाव के लिए, ट्रीटमेंट के लिए, दोनों के लिए उपयोग होता है। और उसके बाद जब आप लेटें तो आप पृथ्वी की ऊर्जा से जुड़ें। मैं पृथ्वी की ऊर्जा से जुड़ा हुआ हूँ, पृथ्वी की ऊर्जा से मैं जुड़ा हुआ हूँ तो मैं सुरक्षित हूँ। ऐसी भावना के साथ जब हम पृथ्वी की ऊर्जा से जुड़ते हैं तो हम प्रोटेक्ट भी रहते हैं, और अगर Heat Stroke हो जाए तो प्रोटेक्शन के लिए भी विजुलाइजेशन के, के साथ या बिना विजुलाइजेशन भी हम पृथ्वी की ऊर्जा अपने शरीर में बढ़ा सकते हैं। पृथ्वी की ऊर्जा हमारे मूलाधार चक्र में सबसे ज़्यादा आती है। हमारे पास सात ऊर्जा केंद्र हैं, मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर। तो जो पहला चक्र है मूलाधार चक्र, उसमें पृथ्वी चक्र की ऊर्जा है, और जो स्वाधिष्ठान चक्र, उसके बाद जो दूसरे नंबर का चक्र है नीचे से, उसमें जल तत्व की ऊर्जा है। तो हमें इन नीचे के इन दो चक्रों को अधिक संतुलित और प्राणवान, ऊर्जावान रखना चाहिए, तो हम सुरक्षित रहेंगे। ध्यान में हमें अपने मूलाधार चक्र पे और स्वाधिष्ठान चक्र पर काम करना है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इस तमाम सवालों के जो जवाब दिए और मुझे लगता है कि हमारे दर्शकों को भी इससे काफ़ी सहायता मिली होगी कि उनको क्या करना चाहिए इस गर्मी के सीज़न और क्या नहीं करना चाहिए। तो दर्शकों, अभी डॉक्टर साहब ने आपको सारी चीज़ें बताई कि गर्मियों में आपको किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए, किस तरह का आपको आपका खान पान रखना चाहिए। यदि बाहर जा रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि आप पीने की चीज़ें अपने साथ लेकर जाएं। पा-, अ, पीने की चीज़ें, पानी हो सकता है, जूस हो सकता है, नारियल पानी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है जो आपके पसंद का हो, या फिर आम पन्ना जो सत्तू हम बोलते हैं, सत्तू भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और इसके साथ ही दर्शकों आपको बता दूं, यदि आपको Heat Stroke, लू, पैरालिसिस या ब्रेन स्ट्रोक किसी भी समस्या को लेकर कोई भी सवाल यदि आपको आ रहा है तो आप अपने सवाल को हमसे पूछ सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर फ्लैश कर रहा होगा, आप इस व्हाट्सएप नंबर पर अपना सवाल भेज सकते हैं और आपके सवाल का जवाब हम देंगे अपने अगले एपिसोड में। तो अब फिर से बढ़ते हैं डॉक्टर साहब की ओर और, और डॉक्टर साहब आपसे जानना चाहूँगी कि अगला सवाल जो मेरा है वो है ब्रेन स्ट्रोक के बारे में। थोड़ा सा इसको क्लियर कीजिए कि ब्रेन स्ट्रोक होता क्या है, इसे हम कैसे समझें, आम आदमी इसको कैसे समझे।
ब्रेन स्ट्रोक, ब्रेन के कारण स्ट्रोक, ब्रेन के कारण परेशानी और ज़्यादातर परेशानी जो होती है वो पैरालिसिस की होती है, हाथ की या पैर की, उसके मूवमेंट नहीं कर पाते।
जी।
कभी-कभी मूवमेंट पार्शियल ढंग से जाता है तब उसको पैरालिसिस बोलते हैं। ब्रेन पे कुछ हुआ है और उसके कारण हाथ में पैर में कोई दिक्कत आई है। कभी-कभी पार्शियल होता है तो हमारे बोलने में या हमारे फेशियल जो सिमेट्री है उसमें चेंज आ जाता है। तो देखिए, ये तब होता है, ज़्यादातर उन लोगों को होता है जिनको ब्लड प्रेशर की, कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम होती है। देखिए, कोलेस्ट्रॉल का प्लेक अगर ब्लड वेसल में जमता है, वो जो नॉर्मल रेंज है कोलेस्ट्रॉल का वो 250 तक होता है। अगर 250 से ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल है या बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ जा रहा है तो फिर उससे ब्लड प्रेशर बनता है। और ब्लड प्रेशर के मरीज अगर कभी हम बन जाते हैं तो प्रिकॉशन रखना बहुत ज़रूरी है। बहुत बार होता है कि बीपी के मरीज़ जो हैं वो अपना ध्यान नहीं रखते और बीपी अगर सूट किया कर जाए तो पता नहीं चलता और फिर ब्रेन स्ट्रोक या दूसरी परेशानी हो जाती है। तो बीपी के मरीज को अगर कभी भी लाइफ में अगर एक बार भी अगर बीपी की दिक्कत हो गई तो आपको अपना केयर कंटिन्यूस लेवल पे करने की बहुत ज़रूरत है। हर एक बीपी के मरीज के घर में बीपी का इंस्ट्रूमेंट होना चाहिए, जहां आप रेगुलर लेवल पे अपना बीपी मॉनिटर करें और उसे लिखें। देखिए, बहुत लोग बोलते हैं कि जो इलेक्ट्रॉनिक मशीन है वो कितना सही बताती है, तो यहाँ पे हमारा मुख्य उद्देश्य जो है वो फ्लक्चुएशन को पकड़ना है। अगर कभी वो बढ़ गया तो आपके पकड़ में आ जाए। तो अगर आप रोज़ जब आप नॉर्मल लाइफ जी रहे हैं, नॉर्मल लाइफ में आप रीजनेबली रिलैक्स हैं, तो आपका जो एक ब्लड प्रेशर है वो एक एवरेज रेंज हुआ। फिर कभी अगर तनाव बढ़ा या आपका शरीर का हेल्थ इंटरनली कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है और उससे बीपी बढ़ी तो पता तो चल जाएगा। नहीं तो क्या होता है कि सिम्टम हो जाते हैं, परेशानी आ जाती है और उसके बाद फिर हैरानी होती है कि मुझे कैसे हो गया। जब मैं हॉस्पिटल में काम किया करता था, बहुत बार बहुत मरीज जब उनको कोई स्ट्रोक हो गया, पैरालिसिस हो गई या कोई दूसरी दिक्कत हो गई, वो आके बोलते हैं डॉक्टर साहब सब कुछ तो ठीक चल रहा था, ये अचानक से आ गया। अरे जी, अगर कोई भी सिम्टम आएगा तो वो अचानक से ही हमें दिखता है, लेकिन वो वास्तव में अचानक से नहीं है, हम उसके पीछे कई महीनों का नेग्लिजेंस है। आपने अपने हेल्थ को प्रायोरिटी बेसिस पे नहीं रखा। आप बहुत कैजुअल जी रहे थे कि हाँ ठीक है, गोली खा रहे हैं। गोलियों पे निर्भर रहते हुए हमें जीवन नहीं जीना चाहिए। अगर आप हाई बीपी के मरीज हैं, अगर आप मेडिसिन ले रहे हैं, अगर आप ठीक से ध्यान को, ठीक से एक्यूप्रेशर पॉइंट को, ठीक से अपने आप को रिलैक्स करने पर, इन सभी चीज़ों पर ध्यान दें या थोड़ा अपने भोजन में थोड़ा परहेज रखें, तो तीन महीने में बीपी की मेडिसिन बहुत आसानी से बंद की जा सकती है, चाहे आपकी बीपी कितनी ही पुरानी क्यों ना हो, लेकिन अपने आप पर संयम रखना होगा।
आपको ध्यान, नियमित रूप से ध्यान को अपनाना होगा। ध्यान के अलावा योग निद्रा का अभ्यास रिलैक्सेशन के लिए बहुत अच्छा है, वॉकिंग बहुत अच्छा है, प्रकृति के साथ समय बिताना चाहिए, हमें शाकाहारी भोजन, सात्विक भोजन लेना चाहिए। अगर बीपी हो जाता है तो आप अपना बीपी डेली नहीं तो सप्ताह में कम से कम दो बार या तीन बार नापें और उसे लिखें। अगर आप गोली ले रहे हैं, वैसे तो हम चाहेंगे कि आप अपने आप को बिना दवाइयों के स्वस्थ रखें, लेकिन अगर आप गोली ले रहे हैं तो अपनी बीपी ज़रूर लिखते रहें, नापते रहें। गोली अगर कहीं आपकी बंद भी हो जाती है तो भी हफ्ते में एक बार कभी-कभी चेक कर लिया करें, और चेक करने के बाद साथ-साथ लिखना भी है, क्योंकि अगर कभी आप कभी हॉस्पिटल जाएं, डॉक्टर के पास जाएं, तो जो आप लिखा हुआ है वो आप लेकर जाएं, उससे डॉक्टर को आपकी सिचुएशन समझने में आसानी होती है और फिर पता चलता है कि हाँ, आपका बीपी तो ठीक ही रहता था या अचानक से फ्लक्चुएट किया है। अगर आपका बीपी पहले से रेगुलर लेवल पे हाई रहता है, कंट्रोल नहीं रह रहा है, तब तो आप बैठे हुए थे, कभी भी आपके भीतर स्ट्रोक हो सकता है, पैरालिसिस हो सकती है। स्ट्रोक अचानक से कभी नहीं होता, कई सालों का, कई महीनों का नेग्लिजेंस है। तो एक तो बात ये है, बीपी के लिए भी हमें अपने L I eleven, L I ten point को Sedate करना है। अगर हम बर्फ़, गर्मी का मौसम है फिर तो हम बर्फ़ लगा के Sedate कर सकते हैं। Sedate करने में हम उसे कंटिन्यूस प्रेशर देते हैं। L I eleven, L I ten acupressure point को अगर हम हाथ से कंटिन्यूस दबाएं तो उससे वो Sedate होता है, या बर्फ़ लगाकर हम उसे Sedate करें तो इससे बीपी कम होता है। इसके अलावा बीपी को अगर हम अपने हाथ को ठंडे पानी में, बर्फ़ के पानी में डिप करते हैं, कोई पानी का मग हो, जग हो, उसमें हम हाथ को डिप कर लें, रेगुलर लेवल से डिप करते रहें, तो उससे भी हमारे भीतर यांग एनर्जी कम होती है और बीपी को कम करने में ये हेल्पफुल हो सकता है। बीपी कंट्रोल हो, कोलेस्ट्रॉल अगर बढ़ जाता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करें, हम फलों पे, सब्जियों पे आ जाएं, उसकी क्वांटिटी को बढ़ा लें तो कोलेस्ट्रॉल कम होने लग जाता है। अपने भोजन में ऑयल का प्रयोग हम कम कर दें तो उससे कोलेस्ट्रॉल कम होता है। थोड़ा परहेज रखेंगे, थोड़ा अपना ध्यान रखेंगे, बीपी कोलेस्ट्रॉल अगर आपका कंट्रोल में है तो ब्रेन स्ट्रोक होने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है। पूरी तरह ख़त्म नहीं होती, कई सारे कारण होते हैं, लेकिन मुख्य कारण जो है वो ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल का है। तो पहले तो हम प्रिवेंशन पर ध्यान रखें और उसके साथ-साथ हमें उसका मैनेजमेंट करना भी आना चाहिए। मैनेजमेंट जो है ब्रेन स्ट्रोक का, पैरालिसिस का, जो मेडिकल में इसकी प्रोग्नोसिस बहुत पुअर बताई जाती है कि जो भी रिकवरी होती है वो अपने आप होती है। जो ब्लड वेसल डैमेज हो गया, जो नर्व का सेंसेशन, मोटर न्यूरॉन का सेंसेशन हमारे लिम्स में, हाथ में, पैर में नहीं जा रहा है, तो अब वो जो नॉर्मल होगा वो अपने आप नॉर्मल होगा। उसमें हम उसके हीलिंग रिकवरी प्रोसेस को मेडिकली हम बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते।
वो टाइम के साथ हील होता है और हील होता है। ज़्यादातर ब्रेन स्ट्रोक पैरालिसिस के पेशेंट हील हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर एनर्जी मेडिसिन की अगर समझ है तो हम अपने आप को बहुत अच्छा हेल्प कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो मोटर एक्टिविटी है, हाथ पैर को हिलाने की, चलाने की, काम करने की क्षमता, ये यांग मेरिडियन सूर्य प्राण की नाड़ी के माध्यम से आता है। और सूर्य प्राण जो है वो हमारे पैर में अधिक महत्वपूर्ण है, हाथ पैर में दोनों में आते हैं और वो हमारे टिप्स पर, उंगलियों के टिप्स तक पहुंचते हैं। तो अपने पैर की उंगलियों के टिप्स का मसाज करना चाहिए। स्ट्रोक पैरालिसिस के पेशेंट्स का पैर की उंगलियों की मसाज करनी है, दोनों पैर की दस उंगलियों का और खासकर टिप्स का। इसका मसाज करें, हाथ के उंगलियों के टिप्स का मसाज करें, दोनों का उंगलियों के टिप्स का मसाज करना है। पैर की उंगलियां अधिक महत्वपूर्ण है। और जब मसाज करने के अलावा हर हर उंगली पे लगभग दो दो मिनट का आप समय देंगे। दस उंगलियां हैं, आपको पंद्रह मिनट समय लगेगा। इन एक्यूप्रेशर पॉइंट जो टिप्स पे हैं, इनका मसाज करने के साथ साथ करने के अलावा मसाज कर लेने के बाद आपको यहाँ पर लाल रंग और हरा रंग, एक दिन लाल रंग और एक दिन हरा रंग यहाँ पे टिप्स पे लगाना चाहिए। जो ग्रीन कलर है, देखिए कलर थेरेपी भी होती है, कलर थेरेपी बहुत इफेक्टिव है, इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स मुझे मिलते हैं। जो रंग है उस रंग के माध्यम से हम अलग-अलग तरह की ऊर्जा को अपने भीतर एक्टिव कर सकते हैं। तो पैरालिसिस में हमें यांग ची को अधिक एक्टिव करना है। तो यांग ची जो है वो लाल रंग से और लाल रंग के अलावा हरे रंग से प्रभावित होता है। तो अगर हम पैरों के टिप्स पर लाल रंग लगा देते हैं, कितना लगाएंगे आप पूरी तरह से रंग दें, पूरा गहरा पूरे फिंगर को आप चारों तरफ से लाल कर दें, खासकर टिप पर ज़्यादा लाल करें। और ये जो लाल रंग आपने लगाया है, ये रंग जो है वो 24 घंटे में लगभग 6 घंटे के लिए होना चाहिए। और ज़्यादा महत्वपूर्ण है दिन के समय लगाना। वैसे आप लाल रंग लगाएंगे, लगा हुआ रह जाता है तो वो तो रहेगा, रात में भी लगा रह सकता है, लेकिन दिन में लगाना ज़्यादा ज़रूरी है। दिन का लगाया हुआ कलर चूँकि डे लाइट है तो वो ज़्यादा काम करता है। तो लाल रंग ज़्यादा महत्वपूर्ण है, लेकिन लाल रंग के साथ साथ हरा रंग भी होना चाहिए, लेकिन दोनों को ओवरलैप ना करें। तो एक दिन लाल रंग लगाएं, छः घंटे के बाद पोंछना चाहें तो आप उसे पानी से पोंछ कर मिटा सकते हैं और फिर अगले दिन हरा रंग लगाएं। तो मसाज करना है और हरे रंग का प्रयोग करना है, हरे रंग और लाल रंग का प्रयोग करना है पैर की उंगलियों पे ज़्यादा, और पैर की उंगलियों के अलावा अपने हाथ की उंगलियों के टिप्स पे। तो यांग मेरिडियन अगर एक्टिव होता है तो पैरालिसिस जल्दी ठीक होता है, रिकवरी होती है।
तो ब्रेन स्ट्रोक का मैनेजमेंट ऐसे एनर्जी मेडिसिन में किया जाता है।
डॉक्टर साहब, आपसे जानना चाहूँगी, जैसे कि आपने ब्रेन स्ट्रोक का बताया, बहुत ही सरल भाषा में आपने बताया, जिससे कि मुझे तो प्रॉपर समझ में आ गया। मुझे लगता है कि दर्शकों को भी ये सारा जो खेल है ये एनर्जी का, ये समझ में आ गया होगा और उनको काफ़ी हद तक सहायता मिली होगी कि अपनी जो परेशानियां हैं उनको किस तरह से मॉनिटर करें जिससे कि वो और ज़्यादा ना बढ़ें, समय रहते उनका इलाज हो सके। डॉक्टर साहब, इसके साथ ही मेरा एक सवाल मुझे क्लिक कर रहा था बार बार कि जैसे कि जो हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ होते हैं, क्या वो ब्लड डोनेट कर सकते हैं? मतलब क्योंकि मन में एक भ्रांति होती है कि हमारा ब्लड प्रेशर हाई है, हम अगर किसी को ब्लड डोनेट करते हैं तो उनको कोई प्रॉब्लम हो सकती है, इस तरह की कोई भ्रांति लोगों में होती है, कई मतलब लोग सोचते हैं, तो इसका क्या होता है, डोनेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं?
हाई ब्लड प्रेशर के मरीज भी ब्लड डोनेट कर सकते हैं, लेकिन जो ब्लड डोनेशन कैंप जब होता है तो वहाँ पर इंश्योर किया जाता है कि हम हेल्दी पेशेंट से लें।
जी। जी। जी।
देखिए, जब अगर ब्लड वॉल्यूम निकला तो हाई बीपी के मरीज को उससे कोई दिक्कत नहीं है, वो डोनेट कर सकते हैं। लेकिन इन जनरल अवॉइड कराया जाता है कि अगर हेल्दी पेशेंट है तो वो जो चेंज होगा, ब्लड वॉल्यूम जो चेंज होगा, उसको ईजिली एकोमोडेट कर लेगा। तो प्रेफर किया जाता है कि आप अपने आप को स्वस्थ बनाएं, स्वस्थ आदमी का ही ब्लड लिया जाए। लेकिन अगर हाई बीपी का मरीज अगर ब्लड डोनेट करता है तो रिसिप्ट लेने वाले को हाई बीपी होगा ऐसा कुछ नहीं है।
जी।
वो ब्लड की वजह से ब्लड प्रेशर नहीं होता, वो ब्लड वेसल जो आर्टरी है, जो वेन है, उसमें मेनली आर्टरी, आर्टरी जो हार्ट से हमारे ऑर्गन्स तक और हाथ पैर तक जो खून की नलियाँ खून ले जाती हैं, उसमें कोलेस्ट्रॉल के जमने से या उसका जो ब्लड वेसल्स का जो वॉल है वो मोटा होने से ब्लड प्रेशर बढ़ता है।
जी। जी।
वो ब्लड के नेचर में चेंज नहीं आता, वो कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन इन जनरल नहीं है, जरूरत पड़ने पर दे सकते हैं। लेकिन ब्लड प्रेशर, ब्लड आप डोनेट करें उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि अपने आप को स्वस्थ करें।
जी।
तो और मैंने बताया कि अगर आप अपना ध्यान ठीक से रखते हैं, जो मैंने एनर्जी पॉइंट बताया है, रेगुलर रूप से मेडिटेशन और योग निद्रा का अभ्यास है, तो तीन महीने में बीपी के मरीज अपने आप को दवाओं से मुक्त कर सकते हैं, अपने आप को हेल्दी बना सकते हैं। तो ज़्यादा फोकस हमें खुद को स्वस्थ करने पे होना चाहिए। अगर आप खुद स्वस्थ हैं तो आप दूसरी बीमारियों के अटैक होने से सुरक्षित हो जाते हैं और आप ज़्यादा स्वस्थ रहेंगे, आपका, आपका, आपकी इफिशियंसी ज़्यादा अच्छी रहेगी, आप फैमिली लाइफ ज़्यादा अच्छा एंजॉय कर सकेंगे। तो खुद को स्वस्थ करना सबसे अच्छा गिफ्ट है जो आप अपने आप को, अपने फैमिली को, समाज को, ह्यूमैनिटी को दे सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, आपने ये इतना अच्छा संदेश दिया, मुझे लगता है कि हमारे दर्शकों को भी सुनकर काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो आपका जो मोस्टली दर्शकों की जो भ्रांति रहती है, जो जिसका आपने जवाब दिया कि blood pressure, high blood pressure के मरीज़ ब्लड डोनेट कर सकते हैं या नहीं, कहीं ना कहीं असमंजस की स्थिति बनी रहती है, तो वो डॉक्टर साहब ने क्लियर कर दिया। आशा करती हूँ कि आपको आपका जवाब मिल चुका होगा। डॉक्टर साहब, आज हमने काफ़ी सारे टॉपिक्स कवर कर लिए। चार टॉपिक्स पर आज हमने बात की, Heat Stroke पर बात की, लू पर बात की और ब्रेन स्ट्रोक, और इसके साथ ही साथ हमने पैरालिसिस पर भी बात कर ली। तो सबका अब मैं आपसे जानना चाहूँगी कि एक टिप जो हम एपिसोड के लास्ट में देते हैं दर्शकों को, वो आप क्या टिप देना चाहेंगे और इस गर्मी के सीज़न को देखते हुए क्या टिप देंगे जिससे कि हमारे दर्शक स्वस्थ रह सकें?
हमें दूसरों को दिखाने के लिए, दूसरों के लिए अपना पहनावा नहीं रखना चाहिए। हमें अपने अनुसार ड्रेस हो, भोजन हो, अपने आप को बेहतर रखने के लिए हम अपने आप को करें। तो दूसरों के अनुसार जीवन ना जिए, दूसरों के ओपिनियन में आपकी क्या इमेज है उसके लिए जीवन ना जिए। आप अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए, अपने आप को अच्छा रखने के लिए जीवन जिए। एक पहली बात तो ये है। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात जो हमारे चैनल का भी ऑब्जेक्टिव है, हमारे जीवन में नियमित रूप से ध्यान हो। अगर हम हर दिन नियम से दिन में दो बार ध्यान में बैठते हैं, हमारा मन शांत रहता है। सारी बीमारी, Heat Stroke भी मन से काफ़ी हद तक जुड़ी हुई है। हाँ, Heat Stroke में थोड़ा एक्सटर्नल फैक्टर हमें ज़्यादा दिखते हैं कि बाहर गर्मी है, इतनी धूप है, इतना टेम्परेचर हाई हो गया है, लेकिन अगर आप मन से मजबूत हैं, अगर आप इंटरनली स्ट्रांग हैं, तो गर्मी क्या करेगी, है ना। स्वामी Uma Sankar जी को मैं याद रखता हूँ, अगस्त के महीने में भी वो 20 मिनट सूर्य त्राटक कर सकते हैं। हमारे लिए तो वहाँ पर धूप में खड़े होना मुश्किल है। साधना से, ध्यान साधना से हम अपने आप को वैसा मजबूत बना सकते हैं।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने बिल्कुल सही कहा। हमको अपनी इच्छा शक्ति मजबूत रखनी है। अगर हमारी इच्छा शक्ति मजबूत होती है तो हम किसी भी बीमारी का सामना कर सकते हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार की हो। डॉक्टर साहब, आपसे जानना चाहूँगी, हालांकि आपने बता दिया है खान पान किस तरह से रहना चाहिए, लेकिन फिर भी एक क्लियरिटी दर्शकों को मिल जाएगी कि गर्मी के मौसम में ये सारी परेशानियाँ जिस पर हम बात कर रहे हैं ये ना हो, इसके लिए आप ज़रा शॉर्ट में दर्शकों को बता दें कि खाना पीना किस तरह का होना चाहिए इस दौरान।
हमें घड़े का पानी पीने पर, नॉर्मल टेम्परेचर का पानी पीने पर और सीजनल जूस, मैंगो का सीज़न है मैंगो का जूस, Watermelon का सीज़न है Watermelon को खाएं, Watermelon का जूस लें।
मैंगो नहीं हो तो सिंपल नींबू पानी भी बहुत हमारे लिए प्रोटेक्शन का काम करेगा, हमें बचाएगा। नींबू पानी के अलावा प्याज, कच्चा प्याज, गांव में कहा जाता है कि अगर आप प्याज को अपने जेब में रख कर चलें तो आप लू से बचे रहेंगे। तो ये सबसे आसान उपाय है लू से बचाने का। और ज़रूरत पड़ने पर प्याज को मिक्सी में पीसकर थोड़ा सा पानी मिलाकर उसके लेप को लगाया जाता है कानों पर, छाती पर, आर्मपिट पर, तो इससे भी अपने आप को बचाव होता है। मैंगो जो है वो सबसे बेस्ट है। तो हमें सीजनल फलों के सेवन करने पर, उसके जूस पीने पर करना चाहिए। और इसके अलावा जो हमारी जनरल रिकमेंडेशन है कि हमें सात्विक और शाकाहारी भोजन लेना चाहिए, वही हमारे शरीर के लिए अच्छे हैं। जो मांसाहारी भोजन है वो हमारे शरीर के पीएच को डिस्टर्ब कर देते हैं। हमारी कई सारी दूसरी बीमारियों के लिए भी हमें जल्दी वो बीमारियां हो होती हैं। सात्विक भोजन, शाकाहारी भोजन, फलों और सब्जियों से रिच भोजन हमें लेना चाहिए। जितनी भूख है उतनी लेना चाहिए। घड़ी देख के अनुसार ना करें, बना हुआ है तो ना करें। आपकी शरीर की ज़रूरत कितनी है, भोजन बच ना जाए इसलिए भोजन करते हैं, अपने शरीर पर लोड देते हैं, तो शरीर में जाकर फिर वो लोड, वो प्रॉब्लम बनेगा। जितनी भूख है, eat as per the need. हम अपनी जीभ के अनुसार ना खाएं, हम टेस्ट के अनुसार ना खाएं, हम भोजन की ज़रूरत को समझते हुए भोजन को करें। और इसमें हम अपने ध्यान का भी हेल्प ले सकते हैं। आप किसी भी भोजन को के लिए आंख बंद करके एक मिनट के लिए आंख बंद करें और पूछें ये भोजन मेरे लिए कितना ज़रूरी है, कितना अच्छा है। आपका बॉडी आपको सिग्नल देगा, इंट्यूशन में, इनर वॉइस में मैसेज आ जाएगा कि ये भोजन मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अगर हर भोजन को हम अपनी इनर वॉइस को सुनते सुनते अगर लेते हैं तो हमारा भोजन हमेशा परफेक्ट रहेगा। कभी आपके शरीर में वैसा भोजन जो आपको रोग की ओर ले जाए वो नहीं जाएगा आपके भीतर। तो अवेयरनेस से जीना चाहिए, होशपूर्वक भोजन करना चाहिए, प्राकृतिक प्राण तत्वों से, प्राण ऊर्जा से भरपूर ऊर्जा भोजन करना चाहिए। भोजन का उद्देश्य सिर्फ पेट भरना नहीं हो, भोजन का उद्देश्य हमें प्राण ऊर्जा से पोषण देना हो। तो फ्रेश चीज़ें रहेंगी तो ही वो प्राण ऊर्जा से पोषण देंगी। जितना भी कोई चीज़ पुरानी है या पैक है या फैक्ट्री से प्रोसेस्ड है तो उसमें उतना प्राण ऊर्जा नहीं होती है। तो शाकाहारी सात्विक भोजन करें, फलों का जूस पिएं, आम का पन्ना पिएं, मैंगो जूस पिएं, मैंगो शेक पिएं, नहीं सिंपल है तो सिंपल घड़े का पानी पिएं। बहुत आसानी से आप खुद को बचा सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आप यहाँ आए, आपने तमाम सवालों के, तमाम समस्याओं के जवाब दिए, आपने अपने बहुमूल्य समय को, समय में से थोड़ा सा समय हमारे लिए भी निकाला जिससे कि सही जानकारी दर्शकों तक पहुँचे और एक हेल्दी विश्व की ओर हमारा पूरा विश्व और पूरी जनता अग्रसर हो। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब।
धन्यवाद।
तो दर्शकों, आज के कार्यक्रम में बस इतना ही, लेकिन यदि आपके पास है कोई सवाल आज के किसी टॉपिक से रिलेटेड या फिर आपकी किसी समस्या से रिलेटेड, तो आप हमें अपना सवाल व्हाट्सएप कर सकते हैं। फॉर्मेट ध्यान रखिएगा जिससे कि हमें भी सवाल देने सवाल का जवाब देने में आसानी होगी। सबसे पहले अपना नाम लिखें, नाम के बाद अपनी एज, आप कहाँ से हैं ये लिखें, और यदि मेडिटेशन करते हैं तो कितना समय करते हैं ये भी मेंशन करें, और उसके बाद अपनी समस्या को विस्तार में बताएं जिससे कि आपकी समस्या का समाधान आप तक अच्छी तरह से पहुंच पाए। और हाँ, आप अपने सवाल को स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं। तो दर्शकों, इसी के साथ अब मुझे दीजिए आज्ञा और आप देखते रहिए PMC Hindi चैनल। नमस्कार।